दोस्तों अर्ली उट पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों चैनल पे पली बार हैं फर्स्टेम वीडियो देखने चैनल को यहां से सब्सक्राइब कर लेजे बेल अकन प्रेस किजिए ताकि सभी वीडियो इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्तों जदी आप जोइन प्रोब्लेम को सॉल्व करने के लिए ताकि यह वाला जोइन कर लेना ठीक अब बात करते हैं दोस्तों जैसा कि आपने थमनेल में देखा कितने समय तक मोलेटरम 3.0 आखिर मिल सकता है बिना किसी डिकुमेंट दिये हुए जदी यह कुछ हो जाता है तो जदी ऐसा होता है त क्योंकि हमने पिछले वीडियो में बताया था जो गुट नियूज सरकार इस पर विचार कर रही है और सरकार यह यह आप 100% मान के चलो जो बहुत बड़ी खुसकवरी आने वाली है लेकिन हाँ खुसकवरी आएगी तो उसमें आप से भी लोग सोचते भी हो ने जदी फिर हो जाता है कितने टाइम तक के लिए होगा और आयब आई जो वो को रिजोल्यूसन वाली जो पैकेज थी उसके बारे में बात मैं कर ही नहीं राऊंग है और यह जो अभी एक्स्टेंशन वाली बात है यह तो करेंट वाली मोले ट्रूम एकस्टेंशन की बात कर रहा दोस्तो जो आखिर कितने टाइम तक आपको moratorium 3.0 मिल सकता है बहुत बड़ी खुसखवरी हम इस वीडियो में एनाउंस करने जा रहे हैं बताने जा रहे हैं खुसखवरी यानि महना भी जान लो कितने महने तक मिलता है दोस्तो अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ आपको mor महने की बात नहीं कर रहा बिना document दिये हुए आपको दो महने तक मिल सकता है moratorium 3.0 जैसा कि अभी हमारे पास sources से report आ रही है sources से जानकारी आ रही है हमारे पास जो moratorium 3.0 जदी आपको मिलता है ठीक है जैसा कि कल के date में सुप्रीम कोर्ट में से भी फैसला आने वाली है और सरक सरकार ने भी इस पर मंधन स्टार्ट कर दिया है तो यही चीज है जो हम आपको बता रहे हैं सरकार की उपर पर पर प्रेसर तो बहुत तगरी वाली प्रेसर पर गई है और रबिय के उपर भी और सुप्रीम कोर्ट जो फैसला सुनाएगा जो ज़ज साहब हैं उनके उपर तो ये फैसला अपने आप में बहुत बरी बात कहा जाता है, तो आप ये रखके चलो जो few more month यानि दो मेहने के लिए आपको मिल सकता है, और ऐसा हम अपने report के according कहा रहे हैं, ठीक है, तो अब देखो कैसे दो मेहने के लिए सुप्रीम कोट में जो केस चल रहे थी, सिबल सहाब ने बोला था, तब तक के लिए आप मुलिटम दे दीजिए, बरहा दीजिए, जब तक की सुप्रीम कोट में केस सुनवाई चल रही है, और सरकार ने हर बरी में अपनी meeting भी चालू कर दी है, निर्मला सितरमन जी meeting ले रही है, ठीक है, तो ये सारी चीजें ये indicate करता है, जो सरकार चाहती है, लोगों का business भी नहीं जाए, household भी सही तरीके से काम करें, अब सबसे बरी बात जो अब मैं बताने जा रहा हूँ दोस्त, ये देख लो, ये देख लो, अब मैं आपको calendar दिखाता हूँ, आखिर क्या चीज चल रही है, ये कब की calendar ये अगस्त का है, ठीक है, इसके बाद क्या आएगा, सितंबर आएगा, फिर अक्टूबर आएगा, फिर नवंबर, यानि अगस्त, यानि सितंबर और अक्टूबर, दो महने तक आपको monitoring मिल सकता है, ठीक है, बिना कोई document दिया, कैसे, इसलिए क्योंकि दोस्तो, सितंबर में तो देना ही देना है, और अक्टूबर में, अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर, यानि festival का season स्टार्ट हो रहा है, जो festival season में, तो अपहले वाला दो festival आप ले लो, ठीक है, सितंबर और अक्टूबर में कोई परवित यहार है, अक्टूबर में तो है, दसारा है, विजादस्मी है, तो सितंबर और अक्टूबर आपको मिल रहा रहात, लेकिन दीपावली में, दीपावली जो November में है, उस में आपको राहत, उस time तक तो आपको कुछ न कुछ पैसे बगर आएज आएं जाएगे, तो बेंको को भी कुछ न कुछ पैसे चाहिए, तो दीपावली तक मोरीटोरियम में तो नहीं मिलेगा मोरीटोरियम लेकिन हाँ सितंबर और अक्टूबर दो महना आपको मोरीटोरियम पक्का मिलने का संभावना जताई जा रही है जैसा कि हमारा report कहता है हमारा analysis कहता है और ये report 100% accurate report है जो हम आपको बता रहे हैं ठीक है ना यहाँ पर साप साप लिखा है जो कितने time ठक मिलेगा few more months यानि few more months मतलब क्या एक बार मिलती है RBN molitum दिया था 3 महने के लिए दूसरे बार फिर 3 महने के लिए दिया तो फिर अब कितने दिन के लिए मिलेगा कितने महने के लिए सिर्फ 2 महने के लिए मिलेगा ये हम बता रहे हैं पूरे YouTube Google पर पहली बार ये पहली बात ठीक है तो अब ये सोच लेना Supreme Court भी 2 महने के अंदर कुछ सुनवाई हो जाएगी मैं मैक्सिमम लेके चल रहा हूँ लेकिन ये तो एकी तारिक को हो जाएगा सरकार भी 3 तारिक को मिटिंग ले रही है सरकार भी क्या कर रही है 3 तारिक को सभी बैंकों के साथ मिटिंग ले रही है ये अपने आप में बहुत बड़ी बात में बता रहा हूँ और आप ये मान के चलना जो सितमबर और अक्टूबर दो महने तक आपको बिना किसी डोकुमेंट का मुरिटोरियम मिल सकता है तो दोस्तो इस वीडियो में इतना है वीडियो देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को सेयर करके सभी लोगों तक पहुचा देना ताकि सभी लोगों की टेंशन खतम हो सके थैंक्यू दोस्तो